दो लोग नाव में बैठे थे और उनके तरफ एक शारकार ही थी, जो की एकदम से हमला कर देती है और नाव उल्टी हो जाती है जिस वज़े से ये आदमी शारक के मुह में गिर जाता है और शारक अपने खूंखार दातों से उसे नोच लेती है और वो मर जाता है। पर अफसोस की बात यह है कि यह नावब दूबने वाली है। अपनी बंदूग को लोड करके ये आदमी तुरंत इस टावर पर चड़ जाता है। मारने के कारण वो अंदर चली जाती है और फिर ये आदमी उसे भगाने के लिए उस पर गोलिया चलाता है और वो निशाने से लास्ट गोली मारता है और वो सीधी उस पर ही लगती है और वो मर जाती है